यार। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कक्षा 12 का टॉपिक गाउस का नियम, चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम। हमने फर्स्ट जो यूनिट है उसमें गाउस का नियम पढ़ा है। वो जो गाउस का नियम था वो विद्युत क्षेत्र के लिए गाउस का नियम था। अब हम यहाँ पर चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम पढ़ने वाले हैं दोस्तों। देखिए, गाउस का नियम समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा चुंबकीय फ्लक्स। देखिए दोस्तों, चुंबकीय फ्लक्स कहते किसे हैं? एक बार मैं चुंबकीय फ्लक्स को यहां पर पहले परिभाषित कर रहा हूं दोस्तों, फिर उसके बाद में हम गाउस के नियम के बारे में देखेंगे। चुंबकीय फ्लक्स को फाई बी से प्रदर्शित करते हैं। किसे कहा जाता है, होता क्या है, परिभाषा क्या है इसकी, ये देखेंगे। देखिए दोस्तों कि चुंबकीय क्षेत्र में रखे किसी पृष्ठ से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को हम चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। कि जैसे यहां से कुछ मैग्नेटिक लाइंस गुजर रही है और उसके लंबवत यदि हमने कुछ पृष्ठ रख दिया, कोई पृष्ठ रख दिया, तो उस पृष्ठ में से जितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गुजरती है उसी को ये हम चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए दोस्तों कि किसी पृष्ठ में से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। मैथमेटिकल डेफिनेशन देंगे तो उसके अकॉर्डिंग उसकी जो एग्जैक्ट डेफिनेशन है क्या है दोस्तों, एक बार सुन लीजिए कि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखे एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल में से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। चुंबकीय फ्लक्स को फाई बी से प्रदर्शित करते हैं। यह एक अदिश राशि होती है दोस्तों। यहां पर हम कंसीडर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसकी जो डेफिनेशन है, पहले मैं डेफिनेशन यहां पर पुट कर रहा हूं चुंबकीय फ्लक्स की, कि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखे, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखे एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल से, एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल से गुजरने वाली गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को, क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। इसे फाई से प्रदर्शित करते हैं दोस्तों। जैसे कि यदि चुंबकीय क्षेत्र बी है और उसमें कोई क्षेत्रफल एस रखा हुआ है तो जो चुंबकीय फ्लक्स है वो फाई बराबर होगा B vector dot S vector. ये इसका फॉर्मूला है दोस्तों। और यदि इसको हम दोनों के बी और एस के बीच का एंगल थीटा कंसीडर कर लें कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इस तरीके से मौजूद हैं। ये मैंने चुम-, समांतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं दिखाई है दोस्तों। यदि ये चुंबकीय क्षेत्र बी है, ये क्षेत्रफल सदिश है बी वेक्टर, क्षेत्रफल सदिश है एस वेक्टर, बी और एस के बीच का जो एंगल है वो हम कंसीडर कर लेते हैं थीटा है। उस कंडीशन में ये इधर बी वेक्टर, इधर एस वेक्टर, तो इस डायरेक्शन में जो घटक होगा एस का एस कोस थीटा होगा। तो फाई बराबर हमारे पास में फॉर्मूला आएगा बी एस कोस थीटा, जिसको हम ऊपर वाले फॉर्मूले के रूप में भी पुट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये है चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा। यहां पर आप देखेंगे चुंबकीय फ्लक्स से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें कि दो सदिशों का ये अदिश गुणनफल होता है, अर्थात यह एक अदिश राशि होती है। तो चुंबकीय फ्लक्स एक अदिश राशि होती है दोस्तों। फिर उसके बाद में देखिए चुंबकीय फ्लक्स फाई का जो मात्रक है वो क्या होगा। फाई का मात्रक देखिए दोस्तों, फाई का मात्रक चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तथा क्षेत्रफल के मात्रक के बराबर होगा। इसका मतलब हो गया B इंटू एस का मात्रक। तो जो B है वो है चुंबकीय क्षेत्र, उसका मात्रक होता है टेस्ला। S यहां पर क्षेत्रफल है जिसका मात्रक होता है मीटर स्क्वायर। और टेस्ला इंटू मीटर स्क्वायर को दोस्तों वेबर कहा जाता है, डब्ल्यू बी से प्रदर्शित करते हैं। फिर उसके बाद में हम फाई की विमा भी यहां पर पुट करेंगे। फाई की विमा देखिए दोस्तों, जो फाई है उसकी विमा यहां पर क्या आ जाएगी, टेस्ला इंटू मीटर स्क्वायर। और टेस्ला है उसको भी आप दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। यहां पर आप देखिए दोस्तों, जो चुंबकीय क्षेत्र है बी, उस चुंबकीय क्षेत्र को हम यदि दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो देखो F बराबर होता है m इंटू बी या F बराबर क्यू वी बी बी होता है। तो आप अलग अलग फॉर्मूलों की सहायता से यहाँ पर B के B का फॉर्मूला पुट कर देंगे। तो देखिए B बराबर मैं पुट कर दूं F बट्टे में Q into we, और ये यहाँ पर मीटर स्क्वायर मतलब एस पढ़ाई है तो एस की विमा, इन सब की विमा होगी, वो ही चुंबकीय फ्लक्स की विमा होगी दोस्तों। तो जो बल है उसकी विमा होती है M one L one T minus two, क्षेत्रफल की विमा आ जाएगी एल टू, जो आवेश है उसकी विमा है ए वन टी वन और जो वेग है उसकी विमा है L one T minus one. Finally जो फाई की विमा है दोस्तों क्या निकल कर आ रही है, फाई की विमा एम वन, यहां से देखिए एम वन आ गया हमारे पास में, एल वन से एल वन कैंसिल हो गया बट ये एल टू आएगा तो एम वन एल टू। फिर देखिए दोस्तों ये टी वन से ये वाला टी वन कैंसिल हो जाएगा बट ये टी माइनस टू पड़ा रहेगा तो टी माइनस टू, ये ए माइनस वन ऊपर जाएगा तो, तो इसकी फाइनली जो विमा आएगी फाई की वो होती है M one L two T minus two A minus one. ये हमारे पास में है चुंबकीय फ्लक्स की डेफिनेशन। ये अदिश राशि होती है, मात्रक विमा हमने बताया है। चुंबकीय फ्लक्स के बारे में हम एक पूरा टॉपिक डिटेल से भी पढ़ेंगे दोस्तों, बट फिलहाल जब हम गाउस का नियम पढ़ रहे हैं तो इसके मोटे मोटी जो डेफिनेशन है वो आप लोगों को समझ में आनी चाहिए और मुझे उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। अब हम बात करेंगे चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम, कि चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम क्या है। चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम देखिए दोस्तों, जो विद्युत क्षेत्र में गाउस का नियम था ठीक उसी प्रकार से ही है। मैं विद्युत क्षेत्र में जो गाउस का नियम है उसको आप लोगों को याद दिलाता हूं थोड़ा सा, कि विद्युत क्षेत्र से संबंधित जो विद्युत फ्लक्स का मान है बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेशों का एक बट्टा एप्सिलॉन नॉट गुणा होता है दोस्तों। ये था विद्युत क्षेत्र के लिए गाउस का नियम। यहां पर भी दो गाउस का नियम है वो है कि किसी बंद पृष्ठ के से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स का मान शून्य होता है। एक बार फिर से सुन लीजिए कि किसी बंद पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स का मान शून्य होगा दोस्तों। यहां पर हम बात करें चुंबकीय फ्लक्स को B vector dot ds vector से भी हम पुट कर सकते हैं और बंद पृष्ठ के लिए यहां पर बंद समाकलन का साइन यहां पर अप्लाई करेंगे। इसकी जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है दोस्तों, और यही है चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम। एक बार फिर से मैं इसको लिख भी रहा हूं दोस्तों कि किसी बंद पृष्ठ से संबंधित, किसी बंद पृष्ठ से संबंधित, किसी बंद पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स का मान, चुंबकीय flux का मान शून्य होता है, शून्य होता है। और यही है गाउस का नियम कि चुंबकीय flux का मान किसी भी बंद पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय flux का मान सदैव जीरो होता है, शून्य होता है, क्योंकि उस बंद पृष्ठ में जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं प्रवेश करेगी उतनी की उतनी ही उसमें से बाहर निकल जाती है। तो देखिए दोस्तों, इससे चुंबकीय flux का मान जीरो क्यों होता है उससे संबंधित देखिए कुछ हम बातें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए पहली बात तो है कि जितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बंद पृष्ठ में प्रवेश करेगी उतनी की उतनी ही बाहर निकल जाती है। तो प्रवेश करने वाला flux और बाहर निकलने वाला flux बराबर, और एक को जब अंदर वाले को धनात्मक लेंगे तो बाहर वाले को ऋणात्मक ले लेंगे और कुल flux शून्य हो जाएगा दोस्तों। तो किसी बंद पृष्ठ से जितनी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं प्रवेश कर रही है उतनी की उतनी बाहर निकलेगी, क्योंकि ये सतत वक्र के रूप में होती है, ये कभी टूटती नहीं है, बंद वक्र के रूप में होती है, इसलिए किसी पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय flux का मान शून्य ही होगा। उसके पीछे रीजन ये है कि एकल आवेश का अस्तित्व नहीं होता, एकल आवेश मौजूद ही नहीं होता है, एकल चुंबकीय आवेश होता ही नहीं है, एकल चुंबकीय आवेश नहीं होता, एकल चुंबकीय ध्रुव नहीं होता। यदि चुंबकीय ध्रुव एक अकेला मौजूद ही नहीं होता तो उससे रिलेटेड जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं दोनों ध्रुवों से ही होकर गुजरेगी, तत्पश्चात जो बंद वक्र के रूप में होगी और किसी बंद पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय flux का मान शून्य होगा। यदि एकल चुंबकीय आवेश या एकल ध्रुव का अस्तित्व होता तो गाउस का नियम क्या हो जाता? गाउस का नियम देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा उस कंडीशन में। हम आपको चुंबक विद्युत क्षेत्र के लिए गाउस का नियम याद दिलाते हैं। फाई इक्वल टू होता है बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेशों का एक बट्टा एप्सिलॉन not गुणा। इस फाई को हम E vector dot ds vector के रूप में भी पुट कर सकते हैं और बंद पृष्ठ के लिए इस समाकलन को हम इस तरीके से पुट कर देंगे। ये विद्युत क्षेत्र के लिए गाउस का नियम था। अब यहां पर भी देखिए दोस्तों क्या है, यदि एकल ध्रुव का अस्तित्व हो, यदि एकल ध्रुव का अस्तित्व हो, एकल ध्रुव मौजूद हो, एकल ध्रुव का अस्तित्व हो तो गाउस का नियम क्या हो जाएगा? गाउस का नियम क्या होगा दोस्तों देखेंगे।
यहां पर है ठीक उसी प्रकार से ही चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम होगा कि बी चुंबकीय फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ में उपस्थित, एक बार फिर से सुन लीजिए कि चुंबकीय फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल चुंबकीय आवेशों का म्यू जीरो गुणा होता है। कुल चुंबकीय आवेशों का म्यू जीरो। देखिए चुंबकीय आवेश को हम स्मॉल एम से या क्यू एम से भी पुट कर सकते हैं। क्यू एम का मतलब है वो चुंबकीय आवेश है, और यदि उत्तरी ध्रुव है तो उसके लिए प्लस में एम लिया जाएगा, और अकेला ध्रुव है तो उसके लिए गाउस का नियम इस प्रकार से होगा दोस्तों। उत्तरी ध्रुव की ध्रुव प्रबलता को स्मॉल एम से, तो म्यू जीरो इंटू एम ये बराबर होगा B vector dot D S vector के। यह है एकल ध्रुव का यदि अस्तित्व हो तो गाउस का नियम, बट अकेला ध्रुव होता ही नहीं है, अकेला ध्रुव होता ही नहीं है। तो ये जो नियम है इसी अकॉर्डिंग ही देखेंगे आप, B vector dot D S vector equal to mu zero, दोनों ध्रुव मौजूद होंगे तो प्लस में एम भी होगा माइनस में एम भी होगा, और इन दोनों का मान जीरो हो जाएगा। तत्पश्चात इसकी जो वैल्यू है वो जीरो ही आएगी, और यही गाउस का नियम है दोस्तों। तो एक बार फिर से गाउस का नियम सुन लीजिए, स्टेटमेंट एक बार फिर से सुन लेंगे दोस्तों आप कि किसी बंद पृष्ठ से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स का मान शून्य होता है। और मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो में चुंबकीय फ्लक्स तथा गाउस का नियम समझ में आया होगा। धन्यवाद दोस्तों।